दोस्तों अगर मैं आपसे पूछूं कि sciences में best 3 calculate होती है या best 4 के marks calculate होती है तो जाधा तर आप लोग कहोगे best 3 के marks calculate होती है बट आज मैं आपके सामने वो चार courses लेकर आया हूँ जहां sciences में भी best 3 की जगा best 4 compute होती है स्वागत है दोस्तों आपका education academy में मेरा नाम है काशिक और चलिए शुरू करते हैं शुरू करने से पहले list A और list B इन दोनों list क्या आप एक बार screenshot ले लो ताकि आपको आगे problem ना आए हमारा पहला जो course है इस category में वो है B.Sc. Honors in computer sciences यहाँ पे जो eligibility है वो है 60% या 60% से जाधा in maths मतलब maths compulsory है उसके बिना आप computer science नहीं ले सकते language आपको English ही select करनी है और other three subjects चो बच गये हैं उन में से maths तो आपको select करना ही करना है उसके अलावा बाकी की दो subject आप ले सकते हो physics, chemistry, computer science और informative practices में से कोई दो अगर आप इन तीन को छोड़ कर कोई और subject लेते हो list B से तो हर subject के लिए 1% की reduction होगी in short English लेना जरूरी है, math लेना जरूरी है, बाकी की दो subject physics, chemistry, computer science से लो अगर इन से नहीं लेते हैं तो 1-1% की reduction होगी दूसरा हमारा course जो काफ भी popular है वो है D.H.C. Honors in Maths and Stats यहां पे भी eligibility सेम है लेकिन language में यहां पे relaxation यह है कि English के अलावा भी list A के first part में list A1 में जो भी language है आप उसे select कर सकते हो और other three subject में भी relaxation है, math सो लेना ही पढ़ेगा अगर math पढ़ना है तो उसके अलावा दो जो subject है आप कोई भी दो subject ले सकते हो list B से अपने third course के बारे में हम बात करते है यह है B.Sc. Mathematical Sciences Honors को भूल जाओ यह गलती से है eligibility यहां पे है 60% यह more marks in math और language और बाकी सारी चीज़े सेम जैसे mathematics में थी इसके अलावा एक last course बच गया वो है B.Sc. Pass Home Sciences का यहां पे eligibility है 50% or more marks in English इसके अलावा language आपको English से select करने पड़ेगी लेकिन other three subjects में तो क्या कहने आप अपनी मर्जी से कोई भी best three subject ले लो जो list B में हो यही चारे से courses से जहां पे best four compute होती है जहां best three compute होती है वो आपको 6 बज़े वीडियो मिलेगी sciences की सभी courses की detail के साथ तो आज की वीडियो में इतना ही thank you so much पर यह वीडियो देखने के लिए अगर आपको वीडियो पसंद आया तो please like करो आप अपने suggestions और improvement के लिए क्या क्या हो सकते वो नीचे comment करना मत बूला और चैनल को subscribe कर करी जाना हम मिलेंगे फिर से 6 बजे तब तक के लिए बाइ